देखिए कि, किस तरह की नाराज़गी वकीलों में है कलेक्ट्रेट जाते हैं फिर यहाँ आते हैं और फिर ताला तोड़ते हैं अंदर घुसते हैं और ऊपर टावर पर चढ़ जाते हैं।
देखिए, लगातार लगातार 20 तारीख से हमारा आंदोलन चल रहा है Rajasthan में advocate protection act को लेकर।
हमने नहीं तोड़ा था।
वकीलों की हत्याएं हो रही हैं, वकीलों पर हमले होते हैं और सरकार जो है सुन नहीं रही है। इसके विरोध में आप हम प्रतीकात्मक ढंग से केवल टावर पर चढ़कर सरकार को हमने चेतावनी दी है कि ये वकीलों का शहीदी जो जत्था है ये मौत से नहीं डरता है, आवश्यकता पड़ेगी तो ये टावर से कूद कूद कर भी मरेंगे, लेकिन वकील और वकील के परिवार को सुरक्षा प्रदान कराएंगे। इसलिए हम लोग आज आक्रोश में आए हैं और जिला कलेक्टर महोदय के पास में हम गए तो उन्होंने कहा कि आपकी मर्जी में आइए जो करिए, और उन्होंने इसे समझा नहीं, मतलब जो है ज़्यादा हल्के में ले लिया आज भी वकीलों के इस आंदोलन को। लेकिन तैयार का मौका था, अन्यथा एक छलांग लगा देते, क्या फ़र्क पड़ता है, है? वो दूसरा हादसा और होता तो वकील कहीं सुरक्षित नहीं है। आज भी अदालत के अंदर एक वकील साहब पर जो है कुछ असामाजिक तत्व आए और उन्होंने हमला कर दिया, तो हम तो कहीं सुरक्षित ही नहीं है ना इस मांग को लेकर। और जोधपुर में जो हत्या हुई जुगल जी चौहान साहब के एडवोकेट की, उसको लेकर हम जुगल हाँ उसको लेकर हम लोग जो है आज टावर पर चढ़े थे।
कलेक्टर साहब ने क्या आश्वासन दिया था आपको?
कलेक्टर साहब ने आश्वासन नहीं दिया, उन्होंने कहा, हमने कहा कि साहब हम टावर पर चढ़ेंगे, आप जो है ये किसी भी प्रकार का रूप ले सकता है, आप जो है वहाँ व्यवस्था करवाइए प्रशासन के। तो उन्होंने कहा कि आपकी जो मर्जी में आए जो करिए, जाए चढ़ जाइए, बोले कुछ भी नहीं होगा। तो इस तरीके से फिर हमने जो है वो इसका विरोध जो है जताया है और चढ़ के दिखाया है। और यदि कलेक्टर साहब भाई ये चाहती हैं कि भाई मर के भी दिखाओ, तो वो ये उनके मुख से कह दें, हम मर के ही बताएंगे।
लेकिन नाराज़गी वकीलों में होने लगी क्योंकि इतने दिन हो गए सरकार से आप लगातार मांग कर रहे हैं अलग अलग तरह के प्रदर्शन हो रहे हैं आयोजन कर रहे हैं आप धरना है सद्बुद्धि यज्ञ है कभी साइलेंट रैली है जो भी है लेकिन कुल मिला के सरकार आपकी सुन नहीं रही है।
सरकार नहीं सुन रही है, उसके पीछे एक बहुत पुरानी लॉजिक है। जब चोटी की मौत आती है तो उसके पर निकल आते हैं। सरकार अभी नशे में चूर है, उसे नहीं मालूम कि पंगा किससे ले रही है। एक लाख बीस हजार वकील इतिहास बदल सकते हैं। जब हम भारत को आज़ाद करा सकते हैं तो हम अपना हक भी ले सकते हैं। प्रोटेक्शन एक्ट को लेकर रहेंगे, चाहे हमें किसी भी हद तक जाना पड़े। आज बच्चों ने जो भी कुछ किया वो केवल प्रतीकात्मक था। अगर सरकार ये चाहती है कि वाकई हमारी शहादत देख ले तो हम कल ये भी करके दिखा देंगे। जय हिंद।